नमस्कार, मैं हूं आशीष। धर्म कर्म में अब बात करते हैं आज के पंचांग की।
बुधवार 30 नवंबर 2022, शुभ विक्रम संवत दो हज़ार उनासी, संवत्सर का नाम नल, शाके संवत 1944, हिजरी संवत 1444, मुस्लिम मास जमादी उल अव्वल पाँच, अयन दक्षिणायन, ऋतु हेमंत, मास मार्गशीर्ष।
अब बात करते हैं aaj ki tithi की और आपको बताते हैं कि ये किस तरह से आपके लिए फलदायी होगी।
shubh tithi सप्तमी भद्रा संज्ञक तिथि प्रातः आठ उनसठ तक, तदंतर अष्टमी जया संज्ञक तिथि है। सप्तमी तिथि में विवाह आदि मांगलिक कार्य, नाचना गाना, वस्त्र अलंकार, यात्रा व प्रवेश आदि के कार्य और अष्टमी तिथि में रत्न अलंकार, वास्तु कर्म व विवाह आदि कार्य शुभ कहे गए हैं।
चलिए अब आपको बताते हैं नक्षत्रों का आज कैसा योग बन रहा है, इनका क्या फल रहेगा और आपके ऊपर इसका क्या असर रहेगा।
नक्षत्र धनिष्ठा चर व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र प्रातः सात बजकर ग्यारह मिनट तक, तदुपरांत शतभिषा भी चर व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र अंत रात छह बारह तक। इसके बाद पूर्वा भाद्रपद उग्र व अधोमुख संज्ञक नक्षत्र है।
अब बारी है आपको आज के योग बताने की, साथ ही हम आपको बताएंगे आज का विशिष्ट योग।
योग व्याघात नामक नैसर्गिक अशुभ योग दोपहर बारह बजकर एक मिनट तक, तदुपरांत हर्षण नामक नैसर्गिक शुभ योग है। विशिष्ट योग राजयोग प्रातः सात ग्यारह तक तथा रवि योग नामक शक्तिशाली शुभ योग अंत रात छह बारह से प्रारंभ। करण वणिज नामकरण प्रातः आठ उनसठ तक, तदुपरांत रात्रि आठ बजकर दस मिनट तक भद्रा व इसके बाद भवादीकरण प्रारंभ हो जाएंगे।
अब जान लीजिए आज के व्रत, त्योहार, उत्सव और विशेष आयोजन के बारे में।
व्रतोत्सव आज नरसिंह मेहता जयंती व पंचक संपूर्ण दिवारात्रि है।
अब आपको बताते हैं चंद्रमा की स्थिति कैसी है, दिशाशूल किस दिशा में रहने वाला है और राहु काल का समय कौन सा रहेगा।
चंद्रमा चंद्रमा संपूर्ण दिवारात्रि कुंभ राशि में है। दिशाशूल बुधवार को उत्तर दिशा की यात्रा में दिशाशूल रहता है। चंद्र स्थिति के अनुसार आज पश्चिम दिशा की यात्रा लाभदायक व शुभप्रद है। राहु काल मध्यमान से दोपहर बारह बजे से दोपहर बाद एक बजकर तीस मिनट तक राहु काल वेला में शुभ कार्यक्रम यथासंभव वर्जित रखना हितकर है।
अब आपको बताते हैं शुभ मुहूर्त और shreshtra choghadiye, यानी कौन सा समय आपके किस कार्य के लिए उत्तम होगा।
आज गृह आरंभ व गृह प्रवेश, अपरिहार्य शनि युति दोष, नामकरण व अन्नप्राशन के धनिष्ठा नक्षत्र में व कृपा प्रारंभ, मशीनरी प्रारंभ, वाहन क्रय करना, द्विरागमन, हल प्रवहन व गृह प्रवेश, केतु वेद दोष के शतभिषा नक्षत्र में यथा आवश्यक शुभ मुहूर्त है। श्रेष्ठ चौघड़िए आज सूर्योदय से प्रातः नौ अड़तीस तक लाभ व अमृत, पूर्वाहन दस सत्तावन से दोपहर बारह पंद्रह तक शुभ तथा दोपहर बाद दो बावन से सूर्यास्त तक चर व लाभ की श्रेष्ठ चौघड़िए हैं जो आवश्यक शुभ कार्यक्रम के लिए अति उत्तम है। बुधवार को अभिजीत नामक मुहूर्त शुभ कार्यों में त्याजय है।
अब आपको बताते हैं आज जन्म लेने वाले बच्चों की राशि और स्वभाव के बारे में।
आज जन्म लेने वाले बच्चे या जन्म लेने वाले बच्चों के नाम गे, गो, सा, सी, सु, से आदि अक्षरों पर रखे जा सकते हैं। इनकी जन्म राशि कुंभ है। कुंभ राशि के स्वामी शनिदेव है। अंत रात छह बारह तक जन्मे जातकों का जन्म ताम्रपात से व इसके बाद जन्मे जातकों का जन्म लोहपात से है। सामान्यतः ये जातक धनी, सत्यप्रिय, बुद्धिमान, नेक काम करने वाले, होशियार, सफल व शत्रुजित होते हैं। इनका भाग्योदय लगभग 28 वर्ष की आयु के बाद ही होता है। कुंभ राशि वाले जातकों के कार्य व्यवसाय में प्रगति होगी। नौकरी पेशा वाले जातकों की प्रशंसा होगी, यश प्राप्त होगा।
तो आपने जान लिया आज के पंचांग, ग्रह नक्षत्र, चौघड़िया और आज जन्म लेने वाले बच्चों के बारे में। लेकिन ये भी ध्यान रखने वाली बात है, जैसा हम आपसे हमेशा कहते हैं कि ग्रह नक्षत्र भी उन्हीं का साथ देते हैं जो खुद की मेहनत पर विश्वास रखते हैं। ईश्वर से कामना है आज का आपका दिन मंगलकारी हो। नमस्कार।